मार से गुजर रहा है, चारों तरफ मंदी का असर दिखाई दे रहा है, तो कोटा में बिजली भी मंदी के मार गुजर रही है मतलब मंदी के मार से कोटा के लोग बिजली भी कम इस्तिमाल कर रहे हैं, देखे रिपोर्ट पूरे देश में मंदी का महर है वो जो मुबाइल सेक्टर से लेका टेक्स्टाइल उद्योग हो या रियल एस्टेट सभी जगे मंदी से सुस्ती नजर आ रही है लेकिन कोटा संभाग में भी बिजली उभोग के मामले में मंदी की मार देखने को मिर रही है संभाग में बिजली की खरीद बीते वित्ती अवर्ष के मुकाबले इस साल बिजली का इस्तिमाल कम हो गया है पूरे संभाग की बात करें तो 599 लाख यूनिट की खरीद बिजली कंपनियों ने कम की है साल 2018 अप्रेल से डिसंबर महीने में 5929 लाख यूनिट बिजली जैपुर वित्युत वित्रन निगम लिमिटेट ने कोटा संभाग के शहरी शेत्र यानी नगर निगम, परिशत और पालिका शेत्रों के लिए खरीदे थी इस साल 2019 में इसी पीरिड में 5,330 यूनिट की बिजली JVVNL ने खरीदी है कोटा शहर के साथ कैथून, इटाबा, रामगंज, मंडी और सांगोद के नगर पालिका शेत्र में 1907 लाख यूनिट की खरीद JVVNL ने 2018 में की थी जबकि इस साल ये खरीद घटकर 1594 लाख यूनिट रह गई है ऐसे में 366 लाख यूनिट की कम विजली खरीदी गई है कोटा संभाग में 12 जिले की बात करें तो वहाँ 26 लाख यूनिट की खरीद कम हुई है बूंदी जिले में 227 लाख यूनिट की खरीद में कमी आई है तो जालवार जिले में 20 लाख युनिट खरीत बढ़ गई है कोटा शहर में अप्रेल 2018 में 2,12,000 उभुकता थे साल 2019 में 2,16,000 हो गए है जबकि विजली का उभुक कोटा शहर में 339 लाख युनिट कम हुआ है कोटा शहर में विजली उभोखताओं ने सोलर पैनल अपने घर, ओफिस और संस्थानों में लगा लिये हैं ऐसे में एक फीज़ी से भी कम ही विजली का उत्पादन उभोखता कर रहे हैं एक अप्रेल से दिसंबर महिने तक संभाग के शहरी एरिया में विजली खरी कोटा में 2018 में 315, मही 2019 में 916, इचावा में 2018 में बिजली खरीद 111, महीं 2019 में 101, कैथूर में 2018 में 116 और 2009 में 169, राम JESS मंटी में साल 2018 में 212 बिजली खरीद हुए, जबकि साल 2019 में 249 बिजली की खरीद हुए तो कुछ भी हाला लेकिन जनसंख्या बढ़ रही है जरूरते भी बढ़ रही है विजली के कनेक्शन बढ़ रहे हैं लेकिन मंदी की मार से मर रहे हर सेक्टर के बीच ये भी सामने आया कि बजली की खपत भी कम हो रही है हिमान शुमित्तल जी मीडिया कोटा